जब जीवन में तहीं समस्या खड़ी हो जाए तिहीं बहुत विकट समस्या है और कोई हल ना मिलदा है। ओओ जाता है जीवन में कोई-कोई घड़ी ऐसी आके कड़ी हो जाती है जहां पर हमको सोचने के लिए भी समय नहीं है। मंगलवार को अगर शिवजी के मंदर में शंकर के मंदर में जाकर एक लोटा पानी चड़ाया जाता है तो हमारे गारे में उन्नती होती है सुभा उठने के बाद घर की सफाई न करती हो दिन में पलंग पर सोती हो रात्री भर बरतन जूटे जिसके घर में पड़े रहते हो उस घर में तुम अपनी धर्म पत्नी को दरिद्रता को लेकर प्रभेश कर जाई है जहा नारी दिन में सोती हो जहां रात बरके बरतन जूटे रखे रहते हो उसके घर में तुम प्रवेश कर जाई है महाराज और इस्थान तो कहा जहान कि इमली का पेड़ हो पीपल का भ्रक्षो हो बड़ का पेड़ हो कांटेदार पोधे जिसके घर में लगे हो उस घर में तुम प्रवेश्च अब दुसा मुनी और दुर्वासा जी की तो बात चल रही है इतने में भगवान नारेण और में अधी पंदरा दिन हो गए मेरि बेहन के विवहा को बीस दिन हो गए अपन मिलने नहीं गए एक बाठ चलो नमिलने भगवान बुले चल चल चलते और बगवान ना रहें सीधे hypocrisyy उस जेशता सो मिलने के लिए अप दरीज़ता से मिलने के लिए जैसे पहुचे तो ठरी वीपल के पेड़ के नींचे दरदता बेख लिए है कि अ वहीं पर पोच्छ अमने डिये आप किसी से मिलने जाओंगे तो क्या लेकर जाओंगे किय हूं उसक्तान कुछ पी मिष्ठान मुं मिटा कराने के लिए जिसी बिवाव हुआ है इसके तो उसका उसलें दटार बद्वा लेकर चले और उछ लच्मी ने तुरंत जेश्टा देवी को दिया जेश्टा को दिया तो देते ही दरीदता ने मिठाई कर अबब फेक दिया और फेकते से बोली लच्मी तु मेरी छोटी बेहन है तुझे इतना नहीं मालूम कि तरी बड़ी बेहन खाती क्या और मेरे लिए तु मिठाई लेकर हो गई है जो तु मेरे लिए मिठान लेकर आई है तुझे मालूम नहीं कि मुझे खटा और तीखा पसंद है लच्मी जी की आँख में आशू भर गए लच्मी जी भोली जी जी में तो समझी कि तुम्हारा विवा हो गया है हो सकता है तुम कुछ चेंज करी हो अपने स्वा दखो क्योंकि विवा होने के बाद थोड़ा सा व्यक्ति बदल जाता है मुझे लगता है आपने कुछ चेंज करा हो इसलिए में आपके लिए मिठाई लेकर आई है लच्मी तुझे मालूम नहीं मैं क्या खाती हूं मुझे नहीं चाहिए मिठाई का डबा फेक दिया आज कई दरवाजों पर कई दुकानों पर आपने निबू मिर्ची टंगा हुआ देखा हो कई लोग कहते हैं नजर से बचाता है नजर से नहीं लच्मी और दरीद्रता ये दोनों बेहने हर एक व्यक्ति के घर में प्रती दिन प्रवेश करती है पर लच्मी के लिए मिठाई फि दृशन जाती है दरवाजय से खाकर पूरान वहीं से लोड़ जाती है कई लोग कर大धा नजर के लिए नहीं धरीद्रताः नगरे कर रही है तो धर्वोजन करकर निकल जावे आज भी घर के इंदर प्रविश्ण न खरे। अगर निफ्बू और अमिर्ची को यंदर की डल्या में रखा जाता है। अगर निब्बू और मिर्ची एकी डलिया में रखे रहते हैं तो उस घर में दरीदर्था का निवास आता दरीदर्था का प्रविश्म हमारे यहां तीन चीजे बेटी की बिदाई में नहीं देते आप लोगों को मालूँ है एक जाड़ु अरे बोला तो सही है कि गलत है एक जाड़ु बेटी की बिदाई में नहीं देते हैं एक चलनी चानने की बेटी की बिदाई में नहीं देते हैं और एक अचार की बरनी बेटी की बिदाई में नहीं देते हैं यह तीन चीजे नहीं देते हैं चलनी भी नहीं देते हैं जाड़ु भी नहीं देते हैं कहीं कहीं वेटी बेटी की जारू में बेटी को तो उसके घर की लच्मी थी अब करें तो खरेंगर और आचकल माताओं का इतना प्रेम होता है अब आप बेटी से करें तो करें के और बेटी जिस घर में भी आती है ना वहांके उसके बेटी के ससूर भी थे ढ़लहा विनको कौन सम्जाए भेगए इंको सम्झा ए कुन कि वह आचार में दरफीरता का नीवास है के कौन इनको के कट्टा और तीका घर में प्रवेश करेगा अगर बहु की आंका तो उस घर में सुक नहीं दे सकता चार लोग भी होंगे तो चारों का मुँ बिल्कुल निब्बू की तरह खटा और वानी मिर्ची की तरह तीखी रही कि चाह कित्ता ही प्रयास करें अगर अच क्या देते हैं बीटी की विधाई में बड़ी पापड़ खाझा सफेद पूरी मेuschक्य डलिया में रक्क के बेटी की विधाई में देते थे क्यों क्योंकि जो इस्थिरता का भाव रखे भले उसमें नमक न रहे परंतु मोनता प्रेम इसने हैं नम्रता उसके अंदर होना च एक एक चीज का प्रमान था बेटी की विदाई में दे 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 अब आज के जमाने में लोग तो जाने हैं नहीं बस जो आजाए आंदो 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 और आतो गया फिर पचान दो फिर अब आप पचाओ बहुत कठीन है काना सरले पर पचाना कठीन है बहुत कठीन है बहुत कठीन तो बहुत कठीन था तो यह दरीतरता देवी को लेश्टा को और लच्मी जी ने मिठाई दी उसने फेक दिया मुझे खटा और तीखा बस ने मुझे ने में यह नहीं काता है आप ले जाओ इसको मुझे खटा और तीखा लाकर दीजिए मुझे खटा और तीखा चाई समझाए भगवान विश्णू लच्मी जी से कर रहे हैं तेरी बहन को समझाना बहुत कठीन है तू चल लच्मी जी जाने लगी इतने में लच्मी जी न भगवान न रहें से बिंती करी न रहें यह यह मेरी बेहन धरीदरता बेटी है पीपल के बेड़ के नीचे और पीपल के ब्रक्च के नीचे मेरी बेहन बेटी हुई है इस पीपल के ब्रक्च के नीचे तो ना जाने कितने कितने लोग पूजन करने के लिए आएंगे ना जाने कितने कितने लोग पूजन करने के लिए पहुचेंगे और यह धरीदर्ता यहां बेटी रहेगी तो दुनिया के लोगों के साथ में तो यह धरीदर्ता पीछे-पीछे उनके घर चली जाईगी फिर दुनिया के लोग पीपल के व्रक्ष की पूजन नहीं कर पाएंगे और पदम पुरान के अंदर लिखा है कि पीपल के व्रक्ष के नीचे बावन हजार ब्रह्मनों का वासा होता है फिर पीपल के व्रक्ष का प्रमान क्या भगवान नरहिंड बोले सुनो लच्मी ये पीपल के व्रक्ष के नीचे तुमारी बेहन दरितरता निवास कर रही है पर जिसकी हाथ में या तो माला हो जल का पात्र होगा या कूंकू का चोपड़ा होगा या दियाबाती होगा जो अपने हाथ में कुछ ना कुछ लेकर आएगी पीपल के व्रक्ष की पूजन के लिए और वापिस वो पात्र लेकर जाएगी उसके पीछे कभी दरितरता उसके घर में प्रविश नहीं करेगी और जो खाली हाथ पीपल के व्रक्ष के नीचे प्रविश करता है उसके साथ में धरितरता उसके साथ पीछे पीछे प्रविश कर जाती है और सुनो लचमी आज शनिवार का दिन है जिस दिन में इस दरितरता से मिलने के लिए लचमी तेरे साथ में इस पीपल के व्रक्ष के नीचे आया हूँ जेश्टा से मिलने के लिए तेरी बेहन दरितरता से मिलने के लिए शनिवार के दिन अगर कोई भूल से भी इस पीपल के भ्रच के नीचे आकर नमन करेगा प्रइणाम करेगा, पूजन करेगा, पाठ तरेगा, उसको शर्वसुक की अनुभ। प्राप्त हो जाएगी इसलिए शनिवार का प्रमान कहा गया है शनिवार की प्रमान कहा गया है और महाराज एक रविवार का दिन ऐसा होता है जिस दिन धरिदर्दा ने मांगा है अपने सुख के लिए वह अगर साथ दिन आपके है तो एक दिन मुझे दिया जाए मेरे सुख के लिए धरिदर्दा देवी तो रविवार के दिन इस पीपल के ब्रच के नीचे जिश्टा तेरी प्रखरता के सांथ में तो दुथामूनी के सांथ इसमें निवास करेगी केवल हिंदू धर्म में एक सनिवार, मंगल, सोंबार, बुदवार, कभी भी आप पीपल के पेड़ को अगर दिवाल पे से उखाड़ोगे, तो वो पीपल वापिस लग जाए लगए, पर रविवार के दिन अगर चावल पटक कर पीपल के पेड़ के उखाड़ दोगे, तो वहाँ पर दूसरा पीपल कर दिवाल पर क्यों है, कई लोग दिवाल पे से पीपल जाब भेड़ते हैं, तो वहाँ पर केवल चावल पटक दोर रविवार के दिन उसको निकाले, एक दिन रविवार का दिन ऐसा होता है, जिस दिन दरी दरता अपने पूर्ण पर वहाँ में रती ये संड़े के दिन, रविवार के दिन, रविवार के दिन, इसलिए अमारे यहां रविवार की मात्वता का भी प्रमान अमारे यहां सास्तर करता है, सनिवार को पीपल के पत्ते लाए जाते हैं, और जो व्यक्ति ज्यादा विमार रहता है, उसको रविवार के दिन पीपल के पत्ते की पत्तल बनाकर उसको बोजन कराकर पतल को चुरहें पर पड़क दिया जाता तो वैप्यक्ति बिमारी से छूट जाता है। को पिर बिमारी नहीं रहती है रोक मुख जो बहुत ज्यादा विमार रहता है इसलिए शनिवार को पत्ते लाता रविवार को बोजन घनाते पीपल के पत्ते पुराण में उसका व्यक्ष्ञा नहीं तो मनुष्य की पूर्णता है भगवान की भजन में भगवान की कथा में भगवत तात्विक सुक के अंतरगत भगवान की पूर्णता माईए बड़ी मुश्किल से मनुष्य दे मिलता है और उस मानव दे को पाकर भगवत भजन करना बहुत ख़टे है नहाने और इसनान में बात्रूम में गए सामुन लगाया पानी डाला इसको कहते है नहाना और इसनान का मतलब क्या है इसनान का मतलब है हमारे कर्म कांडों में हमारे सास्तरों में पंडित कहते है इसनान करकर यह इसनान का मतलब यह नहीं कि पानी डाला तलाब में कूद गा इसनान कर लिया इसनान तीन करोड़ वार भगवान का नाम निकल जाता है तब जाकर मनुष का इसनान हो पाना जो बात्रों में जाकर पानी कूड़ा वो तो नहाना होगा इसनान करने से एंकार घटता है और नहाने से एंकार बढ़ता है तुम जित्ती बार मुंडाद होगी फैस बास से उत्ती बार दरफन में मुझेखाो जोन ताने फिर नहाने से एंकार बढ़ता है और इस नान से इंकार घटता है भजन करने से एंकार घटतेगा अभी थे इस नान करना मतलब सक्संग में जाना मतलब महां पर हमारा कोई मानने हैं, सर्संग में जब बठाना गया चेवां अब कर भादमद्य को भीव भादआ र् , कई लोगों को बड़ इर्शा रहती ते लिए सत्भामा जी को भी बड़ा फुर्सा आया, डॉस्त बहामा ने एक बार कनेशा जी को देखकर और रुखमनी जी से पूछा यह कन्या को हो क्या गया जब देखो बाग बाग के दुरोपती के घर जले जाता है ये द्रोपती से रिष्टेदारी किया इसकी कृष्ण की रोकमनी जी ने कहा द्रोपती उनकी मूँ बोली बेहने तो ये सिकाई की बेहन जाजासी देर में भगवान को बुला लेती और भगवान भी पूरा द्वार का छोड़ के उसके घड़ बग जाता एकाद दिन मुझे ये द्रोपती को सही करना पड़ेगा सत्भामाजी बोली रुकमनी और भगवान ने कानों से सुनी लिया सुनते भगवान तुरंत आयए और आतर बोले मैं जा रहा हूं इतने में तुरंत रुकमनी ने पूचा कहा जा रहे है हो प्रभू बगवान बोले म आपनी बेहंद्रोपती के घर जा रहा हूं सत्मामा जी बोली अच्छा इतने में भगवान बोले तुम चल रही हो क्या सत्मामा जी ने रुख्मणी को कोनी मारके का आज मोका मिला चल आज ननन के तो इसा ठीक करेंगे जिंदगी भर नी पुलाई ऐसा कि सत्मामा जी तुरंत केती हैं पर अब आज चल रहे रुख्मणी जी बोली हम भी चल रहे दोनों चल दी पहुची दो पतिकेशत बारिए बाल मूंच रही है कंगे से बाल शवार रही तो भगवान ने पूच़त दो पतिजी जी क्या कर रही हो दो पतिजी बही आ बाल सवार रही हूं इतने में भगवान बोले तु काय को बाल सवार रही तरी दो दो भावी आई ये सवार रहेगी सत्मामा ने मन में सोचा अपनी तो पूरी लाइन के लिए होती चली अच्छा एसा बाल सवार रंगी एक खुपडिया में बाल नी रेंदू इसके रुप तो जा ननंद के सत्मामा से भगवान ने का सत्मामा तुम तेल लगा रुकमणी तुम चोटी करना है दुरोपती की हाओ सत्मामा जी जो तेल लगाने वेठी है तेल लगाते लगाते सत्मामा जी ने एक बाल तोड़ दिया जो तोड़ा दुरोपती कुछ नहीं बोली पर उस बाल को उसमें से आवाज आई है कृष्णि सत्भामा जी ने फिर दूसरा बाल तोड़ा फिर उसमें से आवाज आई है कृष्णि सत्भामं को शाथु से इस बाल तोड़ने पर आवाज आ रही है तो वार बार आवाज आ हाए तो सत्भामं को और प्रक्रे पर मातरिक दुरुपती ओसी है जो एक दिन में साड़े तीन करोड़ बार मेरा नाम जाप करती है इसलिए मैं दोड़ दोड़ कर इसके पास जाता हूँ इसके हर एक रोम रोम में मैं समया हूँ मैं समया हूँ फिर भी सहन नहीं हुआ फिर भी सत्मामा से सहन नहीं हुआ और सत्वामा जी ने चोटी करते करते पूछी लिया दुरोपती से ए दुरोपती जी जी ऐक बात बताऊगी दुरोपती बोली बोलो क्या पूछना है हमारा एक पती और हम 16,180 रानी तो भी हमारे केने पे नहीं चलता और तू अकेली और तेरे पांच पती तेरे केने पे चलते हैं कांकी बूटी खिला दी तूने अपने पतियों को यही कौन सी जड़ी बूटी खिला ही है यही कौन सा जादू कर दिया जो तेरे पांच पती तेरे केने पे चल रहा है और हमारा एक पती हमारे केनों पे नहीं चले अब यह बात अगर किसी इस्त्री से कहो कि तेरे पती तेरे केने पे चल रहा है तो बुरा तो लगेगा मैं और हमारा पती नहीं चल रहा है बहुत गुस्सा आया दुरुपती को पर बोली कितना सुंदर दुरुपती बोलती है भावी मेरा कृष्ण भी आपके कहने पर चलता जैसे आज मेरे पांच पती मेरे कहने पर चल रहा है मेरे पांच पती मेरे कहने पर केवल एक शर्त पर चल रहा है याद करो जी जी भावी जब मेरा विवा हुआ था ना मैं अर्जुन के साथ में ब्याही थी अर्जुन मुझे लेकर आए और मेरी सास रोटी बना रही थी सास रोटी बनाते बनाते अर्जुन ने कह दिया मां हम देखो क्या लाए हैं और जैसे ही सास ने पलट कर नहीं देखा और कह दिया पाँचो बाट लो और मैं पाँच पतियों की पत्नी बन गई अपना सास का कहना मानूँ करा और मैं पाँच पतियों की पत्नी बन गई पर भावी मैंने अपनी सास का सम्मान करा बन में भी रही तो साथ निभाया जंगल कौन सा साथ नहीं पाया भावी तुम 16,180 रानिया थी और तुमारे साथ ससूर देवकी और वसुदेव द्वारका में मिलने के लिए आये थे 16,180 रानिया तुम अपने अपने कमरे में जाकर सो गई और साथ ससूर को हौल में पटक दिया अगर एक बहू भी अपना कमरा छोड़ कर देती मम्मी दो दिन के लिए आई हो इसमें ठेर जाओ पापा इसमें ठेर जाओ तो साथ ससूर का अगर तुम आदर करती अगर तुम तुम तुमारे पती के माता पिता का आदर करती तो ये पकता था कि तुम्हारा पती भी तुम्हारे कहने पर चलता पर तुमने अपने पती के माता पिता का आदर नहीं करा इसलिए तुम्हारे पती भी तुम्हारे कहने पर नहीं चलता तुम्हादर तो करती है भाबी आज भी वो देवकी वसुदेव हाल में बेठें और सबरानी अपने अपने कमरे में बेठी है द्वार का गए हो आप लोग द्वार का गए हो तो द्वार का में जाकर देखना देवकी और वसुदेव का मंदिर द्वार का दीश के ठीक सामने सबरानी अपने अपने बवन में और वो हाल में पर सम्मान करो की तो सम्मान मिले आदर करो की तो आदर मिले आप अगर माता पिता का आदर तो करो बचन तो निभाओ जब लड़का और लड़की की साधी होती है न तो मैं साथ पांच बचन बोलते हैं नहीं बोलते हैं मालमनी जोदपुर में बोलते हैं साथ पांच ही बोलते हैं कि चोदा पंदरा बोलते हैं अचा साथ पांच लड़की के साथ लड़के के पांच बचन लड़की अपना बचन निवाती है तो बचन में एक बचन दिलवाती है कि तुम मेरे माता पिता का अधर करना लड़के से किलवाता है लड़का कहता है हाँ करूँगा पर लड़के के पाँच बचन में ये बचन नहीं रहता कि तुम मेरे माबाब का सम्मान करना क्यों नहीं रहता लड़की के साथ बचन में लड़की अपने लड़के से बचन दिलवाती है पंडित बोलता है कि लड़की का एक बचन है कि तुम हमारे मावाब का सम्मान करना लड़के से हुंकारा भरवाई जाता लड़के से पूचा जाता है कि तुम लड़की के मावाब का सम्मान करोगे हाँ पर लड़के के पांच वचन में ये वचन नहीं रहता कि तुम मेरे मावाब का सम्मान करना किसी ने पूचा गुर्देव ये बताओ लड़की के साथ वचन में एक वचन है कि तुम उसके माव माबाब का सम्मान मुझसे करवा रही है तो यह पक्का है कि मेरे माबाब का सम्मान भी ये कर लेगी तो मुझे वचन दिलवाने की जरुवती नहीं मैं क्यों वचन दिलवाँ जब ये अपने मावाब का सम्मान कर रही है अपने माता पिता के लिए एक पराए लड़के से हुंकाना भरवर ही कि मेरे मावाब का सम्मान करना जब इसके मन में अपने माता पिता के परती इतना आदर है तो मेरे मावाब के परती इसके मन में कितना आदर होगा इसलिए मुझे वचन दिलवाने की जरुवत नहीं ये लड़की घर की संसकारी थे और मेरे माता पिता का आदर करेगी ये मुझे लगता इसलिए लड़का बचन नहीं दिलवाता कि तुम मेरे मावाब का सम्मान कर उसने एक ने दिलवा लिया वोई बोलते हैं अधियाम सब बोली एक बार जम कर श्री शिवाय